नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने YouTube channel desh ki Saan hamare kisan में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। किसान साथियों, सरकार जो उद्यानिकी फसलें होती हैं उनके आंकड़े या अनुमानित आंकड़े सर्वे करके लगातार जो हैं हमारे सामने प्रस्तुत करती हैं, जिसमें कि सभी चीज़ें बताई जाती हैं कि बुआई कितनी हुई थी, किस फसल की उत्पादन कैसा हुआ था, ऐसी सभी चीज़ें उसमें बताई जाती हैं। तो अभी वर्तमान समय में भी सरकार ने प्याज के बारे में एक रिपोर्ट या आंकड़ा पेश किया है, जिसमें कि उसने कितनी बुआई हुई थी, कितना उत्पादन हुआ है और पिछले साल की तुलना में कितना अधिक या कम उत्पादन हुआ है, ऐसी रिपोर्ट पेश की है, जिसमें कि उसने पिछले साल की तुलना में जो है अधिक उत्पादन की बात कही है, जिससे कि किसानों की परेशानी बढ़ती हुई दिख रही है। और ऐसे अनुमान लग रहे हैं कि जो है इस रिपोर्ट के आने के बाद में जो किसानों की फसल है उसका मूल्य या प्याज की फसल का मूल्य गिरता हुआ देखने को मिल सकता है। जबकि किसानों का कहना है कि जो सरकार ने रिपोर्ट बताई है वह बिल्कुल ही गलत है और किसानों के अनुसार यह रिपोर्ट नहीं बनी है, यह एसी रूम में जो है बैठकर बनाई गई है और इसकी खामियाजा किसानों को भुगतना पड़ेगा। तो क्या है रिपोर्ट, पूरा मामला क्या है, किसानों का क्या कहना है, उसकी जो है पूरी बात इस वीडियो में करने वाले हैं। तो आप पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर करने के लिए, पहुँचाने के लिए व्हाट्सएप, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया पर इस वीडियो को शेयर भी जरूर करें। और ऐसी ही जानकारियाँ जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटी का बटन भी जरूर दबाते। तो क्या है रिपोर्ट, देखते हैं। तो किसान साथियों, केंद्र सरकार ने प्याज उत्पादन का एक आंकड़ा रिलीज किया है, जिसके मुताबिक पिछले वर्ष के मुकाबले इस साल 50 लाख टन अधिक प्याज पैदा होने का अनुमान है। किसानों ने इस डाटा को खारिज कर दिया है क्योंकि इससे दाम घट जाएंगे। पहले ही वो 50 पैसे से लेकर 5 रुपए किलो तक प्याज बेचने के लिए मजबूर हैं। केंद्र सरकार ने एक आंकड़े ने देश के प्याज उत्पादक किसानों की धड़कनें बढ़ा दी हैं। पहले प्याज के दाम में रिकॉर्ड गिरावट से परेशान किसानों की मुसीबत यह आंकड़ा बढ़ा सकता है। सरकार ने 2021-22 के लिए बागवानी फसलों के क्षेत्र और उत्पादन का जो दूसरा अग्रिम अनुमान जारी किया है, उसमें प्याज का उत्पादन पिछले साल के मुकाबले करीब पचास लाख बासठ हजार मीट्रिक टन अधिक होने का अनुमान बताया है। जब पैदावार में इतनी वृद्धि की बात सरकार करेगी तो मार्केट के दाम जो हैं सेंटीमेंट उनके बिगाड़ सकते हैं और जो है आप अंदाज़ा लगा सकते हो मंडियों में किसानों को मिलने वाला दाम और कम हो सकता है। इसलिए प्याज उत्पादक किसानों ने केंद्र सरकार के इस डाटा पर सवाल उठाए हैं और तीखे प्रश्न भी किए हैं। किसान नेताओं ने फसलों के अग्रिम अनुमानों को जारी करने की विश्वसनीयता को भी कटघरे में खड़ा करने की कोशिश की है। आपको पता ही होगा कि पिछले तीन महीने से महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और अन्य उत्पादक राज्य जहां पर हैं वहां पर किसान 50 पैसे से लेकर पाँच रुपये छः रुपये किलो तक प्याज बेचने के लिए मजबूर है। दरअसल केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने बताया है कि देश में 2021-22 के दौरान तीन करोड़ सत्रह लाख तीन हज़ार मीट्रिक टन प्याज पैदा होने का अनुमान है, जबकि 2020-21 में उत्पादन दो करोड़ छाछठ लाख इकतालीस हज़ार मीट्रिक टन हुआ था, यानी कि पिछले साल से पचास लाख बासठ हज़ार मीट्रिक टन अधिक उत्पादन जो है सरकार ने बताया है। यह उत्पादन इतना अधिक, इसे एक उदाहरण से समझिए, National Agriculture Cooperative Marketing Federation of India यानी कि नाफेड सिर्फ चार लाख मीट्रिक टन प्याज खरीदने का ऐलान किया था, हालांकि सिर्फ ढाई लाख टन ही वह खरीद पाई है। ऐसे में इतना अधिक प्याज उत्पादन का आंकड़ा किसानों की मुसीबत बढ़ाएगा। अब इसके पीछे केंद्र सरकार या जो आंकड़ा पेश किया है वह क्या तर्क दे रहे हैं। केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने रिकॉर्ड उत्पादन के पीछे रिकॉर्ड बुआई को कारण बताया है और जो है इस साल यानी कि 2021-22 में उन्नीस लाख चालीस हज़ार हेक्टेयर में प्याज की खेती हुई थी, जबकि 2020-21 में सोलह लाख चौबीस हज़ार हेक्टेयर में प्याज बोया गया था, यानी कि तीन लाख सोलह हज़ार हेक्टेयर ज़्यादा क्षेत्र में बुआई हुई है, क्योंकि किसानों को उम्मीद थी कि अच्छा दाम मिलेगा। ज़्यादा बुआई और ज़्यादा उत्पादन के आंकड़े ने महाराष्ट्र के किसानों की बेचैनी बढ़ा दी है, क्योंकि यहाँ देश का 40 प्रतिशत प्याज यहीं पर यानी कि महाराष्ट्र में पैदा होता है। अब ये तो सरकार का तर्क तर्क हो गया। अब किसानों ने इसके ऊपर क्या कहा, प्याज का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य महाराष्ट्र है। यहाँ प्याज की खेती करने वाले किसानों के लिए महाराष्ट्र राज्य कांदा उत्पादक संगठन काम करता है। इस पे संस्थापक या अध्यक्ष जो bharat ji dhighole हैं ने केंद्रीय कृषि मंत्रालय की ओर से जारी किए गए प्याज उत्पादन के आंकड़ों को सिरे से नकार दिया है और हमसे बात करते हुए उन्होंने कहा है कि यह डाटा ज़मीनी हकीकत पे से परे हैं और प्याज का दाम कंट्रोल में रखने के लिए सरकार की एक चाल हो सकती है, जिससे किसानों को नुकसान होगा। प्याज उत्पादन के लागत पर मुनाफा जोड़कर सरकार इसका न्यूनतम रेट तय कर दे, वरना ऐसे आंकड़ों से किसानों को भारी नुकसान होगा। उन्होंने सरकार से न्यूनतम समर्थन मूल्य को जो है लागू करने की भी बात कही है। सरकार कैसे निकालती है उत्पादन का अनुमान, अगर इसकी बात करें तो जो अध्यक्ष हैं bharat ji dhighole, उन्होंने कहा है कि हमारा इतना बड़ा संगठन है, लेकिन आज तक हमें ही नहीं पता कि प्याज के उत्पादन का अनुमान सरकार पिछले या कुछ सालों से या अभी इस वर्षों में किससे पूछकर निकालती हैं। वो कौन से किसान हैं जिनसे इस बारे में पूछा जाता है कि उत्पादन कैसा है। सच तो यह है कि आज तक हमारे किसी सदस्य किसान या किसी सरकारी एजेंसी से इस बारे में नहीं पूछा गया। किसानों से पूछे बिना सरकार को कैसे पता चला कि उतना उत्पादन होगा? क्या ऐसी कमरों में बैठकर ऐसा डाटा बनाया जाता है? मेरे हिसाब से उत्पादन कम होना चाहिए। जो kanda utpadan संघ के अध्यक्ष हैं उनका कहना है कि उत्पादन कम है और उत्पादन कम हुआ है, इसके पीछे क्या तर्क दिया है तो उन्होंने कहा है कि इस साल महाराष्ट्र में प्याज का उत्पादन करीब तीस फीसदी घट गया है। रबी सीजन के प्याज का उत्पादन प्रति हेक्टेयर लगभग जो है 35 टन होता है, जबकि इस साल 25 टन के आसपास ही हुआ है। इस साल सबसे बड़ी हीट वेव आई थी, इसी से करीब 20 परसेंट उत्पादन घट गया, जबकि दिसंबर 2021 में जब रबी के प्याज की रोपाई चल रही थी तब बेमौसम बारिश से काफ़ी नुकसान हो गया था। मार्च 2022 के पहले सप्ताह में भी बेमौसम बारिश से नुकसान हुआ। ऐसे में प्याज उत्पादन संगठन का मानना है कि उत्पादन कम हुआ है और सरकार उत्पादन ज़्यादा बता रही है। तो किसान साथियों, यह थी जानकारी कि सरकार ने प्याज के उत्पादन के बारे में क्या आंकड़ा या सर्वे प्रस्तुत किया है या रिपोर्ट प्रस्तुत की है और उसके बारे में किसानों का या किसान नेताओं का या कांदा उत्पादन के अध्यक्ष का क्या कहना है। तो आपको यह जानकारी कैसी लगी वह भी कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपने वीडियो को पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें और आपके कोई सवाल या सुझाव हो तो आप वह भी कमेंट जरूर करें, जिससे हम आपके सवालों के जवाब भी देंगे। अगर आपके कोई सुझाव होंगे तो वह भी ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुँचाने का हम प्रयास करेंगे। और इसके बारे में अगर आपके पास भी कोई नई जानकारी हो तो आप उसे भी अपडेट जो है कमेंट में जाकर ज़रूर करें। और खेती से संबंधित, mandi bhav से संबंधित या प्याज के भाव से संबंधित ऐसे ही वीडियो जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल पर जो वीडियो अपलोड है वह भी आप जाकर एक बार ज़रूर देखें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका विशेष धन्यवाद। फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।